हेलो दोस्तों, मैं हूं सफल और आप देख रहे हैं सफल वीलॉग। दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी और सबसे एक्सक्लूसिव अपडेट दे देता हूं। यूपीसीटी का जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है यूजी कैंडिडेट और बीटेक कैंडिडेट का जारी हो चुका है। आपको सीधे यूपीसीटी की यूपीएसईई की जो admission dot N I C dot in website है उस पर चले जाना है, जहां से आपने रजिस्ट्रेशन कराए थे वहीं आपको रजिस्ट्रेशन कैंडिडेट लॉगिन पर आपको क्लिक करके पूरी डिटेल फिल करके लॉगिन करना है। जो आपका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है वो यूजी का जारी हो चुका है और थोड़ी देर में आपका पीजी का भी जारी हो जाएगा। लिंक आपको मैं रिफ्रेश करके एक बार देख भी लेता हूं कि आपका जो यूजी कैंडिडेट और बीटेक कैंडिडेट्स का जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। हो सकता है थोड़ी देर में आपका पीजी का भी रिजल्ट जारी हो जाए, तो आप जाके सीधे जैसे आपने रजिस्ट्रेशन करा था और आपने जैसे चॉइस फिलिंग करी थी वही आपको लॉगिन करना है, वही लिंक पर आपको जाकर लॉगिन करना है। आप सामने यूजी कैंडिडेट्स की लिंक भी देख पा रहे होंगे, बीटेक का जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जारी हो चुका है, थोड़ी देर में आपको पीजी का भी देखने को मिलेगा सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सारी अपडेट हम आपको थोड़ी देर में और भी देंगे डिटेल वाइज कि आपको फिजिकल रिपोर्टिंग कैसे करनी है, क्या कुछ प्रोसेस आगे होने वाली है। तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना हमारी वीडियो को। Thank you for watching this video.